पहला मैच है आईपीएल का, उसका हम बात करने वाले हैं, जो कि है राजस्थान वर्सेस दिल्ली के मैच में। और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कौन से अलेवन प्लेयर्स आपके Dream11 के टीम में होने चाहिए, आपके फैंटेसी टीम में होने चाहिए, जो आपको लाखों हज़ारों की विनिंग करा के दे सके। और यहाँ पे हम प्लेयर्स के एनालिटिक्स की बात करेंगे कि उनका एवरेज पॉइंट कितना है, कितना वो fantasy point average fantasy point देते हैं, उनका रिकॉर्ड क्या है पिच के ऊपर, वो क्या बेहतरीन कर सकते हैं और पास्ट में उन्होंने क्या बेहतरीन करा है उस पिच के ऊपर। तो इसके रिगार्डिंग हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को फुल वॉच करना एंड एक एक चीज़ों को समझना और अपने से खुद की अपनी फाइनल टीम क्रिएट करना और लाखों की विनिंग जनरेट करना अपने बेस पे। और अगर आपको हमारी बनाई बनाई टीम से खेलना है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस लिंक पे क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम डेली बेसिस पे मैचेस की अपडेट और उसके डिटेल्स वहाँ पे हम शेयर करते हैं अपने यूजर्स के साथ और वहाँ पे आपको फुल गाइडेंस मिलती है। एंड वहाँ पे आप आ, अगर ज्वाइन होते हो तो आपको हमारी फाइनल टीम मिलेगी, उस टीम से आप खुद भी इन्वेस्टमेंट करके बहुत अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। और अगर आप खुद का टीम क्रिएट करना चाहते हो, खुद के टीम से आप खेलना चाहते हो, तो यहाँ पे आप सारे रिकॉर्ड्स और एनालिटिक्स को देख के इस नॉलेज के भी आप खुद का अपना टीम क्रिएट करके बहुत अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हो। तो आज की हम बात करने वाले हैं कि आज के मैच में कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके Dream11 Team के लिए। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। अब बात करने वाले हैं हम विकेट कीपिंग सेक्शन से, उसके बाद हम बात करेंगे बैटिंग सेक्शन से, उसके बाद हम बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन से, और उसके बाद बात करेंगे हम बॉलिंग सेक्शन से कि इन चारों सेक्शन में से कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं एंड जिन प्लेयर का रिकॉर्ड अभी अच्छा चल रहा है क्या वो अच्छे कर सकते हैं, एंड जिन प्लेयर का परफॉर्मेंस अभी अच्छा नहीं चल रहा है वो क्या इस मैच में अच्छा कर सकते हैं एंड उनका पास्ट परफॉर्मेंस कैसा। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले है विकेट कीपिंग सेक्शन में संजू सैमसन, जैसे आपको भी पता है तगड़े फॉर्म में चल रहे हैं और प्लेयर भी बहुत ही तगड़े हैं, तो इनको अपने टीम में तो रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा लोग, हंड्रेड परसेंट लोगों ने इनको अपने टीम में रखा ही होगा स्मॉल लीग के अंदर। एंड ग्रैंड लीग में कोई रिस्क लेना चाहे तो ले सकता है, बट यहाँ पे हम बात करेंगे एक्यूरेट टीम और स्मॉल लीग कॉम्बिनेशन के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं संजू सैमसन के बारे में, तो इनको हम रिकॉर्ड्स भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप रिकॉर्ड देख सकते हो, पाँच इनिंग में बत्तीस का एवरेज इनका चल रहा है और यहाँ पे अगेंस्ट दिल्ली इन्होंने तेरह इनिंग्स में इन्होंने छब्बीस का बैटिंग एवरेज मेंटेन करा है, जो कि ठीक ठाक है, अच्छा है, बेहतरीन और फॉर्म में काफ़ी तगड़ा चल रहे हैं, तो इनको अपने टीम में जरूर रखना है। और उसके बाद बात करते हैं बटलर की। हालांकि प्रीवियस मैच में इनका जो अंगूठा था चोटिल की वजह से हो सकता है कि इस मैच में ना खेलें। अभी चांसेस हैं, सेवेंटी परसेंट चांसेस हैं कि ये ना खेलें, थर्टी परसेंट चांसेस है कि अगर इन्होंने अगर रिकवर कर लिया होगा तो इस मैच में ये खेल सकते हैं। बाकी इनके रिकॉर्ड्स की भी हम बात कर देते हैं तो परफॉर्मेंस अभी तगड़ा चल रहा है, गुड परफॉर्मेंस में। और एन एन एवरेज जो इनकी फैंटेसी पॉइंट ये जो देते हैं सेवेंटी नाइन का ये एवरेज फैंटेसी पॉइंट देते हैं, ठीक है। अगर हम इनके रिकॉर्ड की भी बात करें तो इनका भी रिकॉर्ड आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि पाँच लास्ट के पाँच मैचेस में इनका जो बैटिंग एवरेज है फोर्टी वन का बैटिंग एवरेज है और दिल्ली के अगेंस्ट इन्होंने काफ़ी अच्छा और तगड़ा बैटिंग एवरेज मेंटेन करके रखा है। दस इनिंग में इन्होंने करीबन थर्टी थ्री का बैटिंग एवरेज मेंटेन करके रखा है, जो कि जो कि शानदार होता है, बेहतरीन होता है। और यहाँ पे एवरेज फैंटेसी पॉइंट आप देख सकते हो कि इनका सेवेंटी नाइन का बैटिंग एवरेज फैंटेसी पॉइंट है, तो जो कि काफ़ी शानदार है। तो ये अगर खेलते हैं तो अपने टीम में ज़रूर रखना है। अगर आप पिक रखना चाहते हो तो कैप्टन वाइस कैप्टन के भी ये बहुत अच्छे ऑप्शन हैं। ओके, तो अब नेक्स्ट प्लेयर की बात करते हैं जो कि है बैटिंग सेक्शन से। तो यहाँ पे जो बैटिंग सेक्शन है डेविड वार्नर, डेविड वार्नर वैसे तो बहुत अच्छे प्लेयर हैं, बट जैसे अपोनेंट में जैसे ट्रेंट बोल्ट वगैरह हो गए तो इनसे इनको थोड़ी बहुत दिक्कत होती है क्योंकि ये लेफ्ट हैंडर है, बॉलर भी लेफ्ट हैंडर है, तो इनकी बॉल थोड़ी सी अंदर आती है, स्विम करती है, तो इनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है। बाकी ये ऐसे बहुत तगड़े प्लेयर हैं, अगर ये धोने लगेंगे तो ये बोल्ट रहे चाहे फिर कोई भी रहे, सबको धोने लगेंगे। बट अगर शुरुआती में आके अगर ये डिफेंस करने लगे तो डिफेंस करेंगे तो इसका मतलब ये आउट होने वाले हैं। अटैकिंग खेलेंगे, लंबा खेलेंगे, कम बॉल खेलेंगे, बट लंबा एक अच्छी पारी बना के यहाँ पे चले जाएंगे, अच्छा फैंटेसी पॉइंट आपको देके चले जाएंगे। तो ये अटैकिंग प्लेयर है, चला या फिर गया, ठीक है, वो वाले प्लेयर ये हैं। अगर इनका भी रिकॉर्ड अगर हम देखें, हालांकि सबको पता है कि वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, एन एन एवरेज ये जो फैंटेसी पॉइंट हमें देते हैं वो करीबन 68 का फैंटेसी पॉइंट देते हैं। इनका रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक चल रहा है, अच्छा चल रहा है। अगर हम अगर हम राजस्थान के अगेंस्ट इनका 14 मैचेस के अंदर इन्होंने कितना बैटिंग एवरेज पॉइंट दिया है, तो यहाँ पे देख सकते हो जो बैटिंग एवरेज पॉइंट है यहाँ पे 36 का बैटिंग एवरेज पॉइंट है। और लास्ट के पाँच मैचेस में यहाँ पे इन्होंने दो इनिंग प्ले किया इस सीजन के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हो दो इनिंग, लास्ट के दो इनिंग में इन्होंने फोर्टी सिक्स का N N average batting average इन्होंने मेंटेन करके रखा है, जो कि काफ़ी शानदार है, काफ़ी तगड़ा है और बहुत ही बेहतरीन पिक ये आपको रह, आपके लिए रहने वाले हैं। आप इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। वीडियो के एंड के अंदर आ, सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स बताने के बाद मैं अपने कैप्टन और वाइस कैप्टन के आपके आपको दो या तीन ऑप्शन दूंगा, जिसमें से आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हो। और मैं कोई तुक्के पे नहीं बोलूँगा, फैक्ट के साथ बात करूँगा, रिकॉर्ड्स के साथ बात करूँगा और सारे रिकॉर्ड्स आपके सामने ही रख के सारे रिकॉर्ड्स आपके साथ शेयर करूँगा। और मैं ये बताऊँगा कि इस बी ऐप पे मैं इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहा हूँ, ठीक है। अब नेक्स्ट प्लेयर की बात करते हैं जो कि हेटमायर है। हेटमायर भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस चल रहे हैं, ठीक ठाक चल रहे हैं, थोड़े से डाउन में आते हैं, दैट्स वाई थोड़ा सा थोड़ा सा इनको अटैकिंग खेलते हैं, बट अगर ये होल्ड करके खेलें तो भी अच्छा पॉइंट देते हैं। बट एन एन एवरेज इनका थर्टी नाइन का N N average fantasy point देके चलते हैं। और इनका जो परफॉर्मेंस अभी ठीक ठाक चल रहा है, अच्छा चल रहा है। एक इनिंग इन्होंने दिल्ली के अगेंस्ट प्ले कराया जाकि अच्छा नहीं है। और अगर लास्ट के पाँच इनिंग की बात करें तो पाँच में ट्वेंटी थ्री का इन्होंने बैटिंग एवरेज मेंटेन कर रखा है। तो अगर आप इनको चाहो रिस्क लेना चाहते हो तो इनको अपनी टीम से बाहर भी आप रख सकते हो, ठीक है। वीडियो के लास्ट में ये बताऊंगा कि मेरे टीम में कौन-कौन से प्लेयर रहने वाले हैं, तो आप उस बी ऐप पे आप समझ सकते हो कि कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी यहाँ पे मैंने सारे रिकॉर्ड्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आप खुद से अपनी टीम क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, नॉलेज की भी ऐप पे। S S C Jaiswal, S S C Jaiswal की अगर हम बात करें तो ये बंदा बहुत बेहतरीन उभरता हुआ सितारा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि लास्ट के तीन इनिंग में इन्होंने दिल्ली के अगेंस्ट 19 रन का बैटिंग एवरेज मेंटेन करके रखा है और लास्ट के पाँच मैचेस में 23 रन का बैटिंग एवरेज इन्होंने मेंटेन करके रखा है। और अगर हम fantasy point average fantasy point की बात करें तो ये 39 का एवरेज फैंटेसी पॉइंट है। बहुत अच्छा तो नहीं बोल सकते, बट हम इनको बेकार भी नहीं बोल सकते कि यंगस्टर है, अगर इनको मौका मिलता है तो ये अच्छा करके दिखाते हैं और ठीक ठाक प्लेयर है। ज़्यादा एक्सपीरियंस भी इनके पास नहीं, बट यंगस्टर है, कोशिश करते हैं कि बाउंड्रीज में डील करें, थोड़ी जोशीला खून है, तगड़ा खून है, अभी अभी उभर, उभरते हुए सितारा है, तो कोशिश करते हैं कि हम अटैकिंग मोड में खेलें और हम सिक्स एंड फोर्स में डील करें। बाकी प्लेयर्स भी अच्छे हैं, बट उतना भी स्ट्रेंथ इनका नहीं, हार्ड स्ट्रेंथ नहीं है कि किसी भी बॉल को अगर हिट कर देते हैं तो बाउंड्री के बाहर ही जाए। ये काफ़ी बार ऐसा होता है कि इनकी बॉल हवा में खिल जाती है, वो पावर नहीं है, स्ट्रेंथ नहीं है, क्योंकि अभी यंगस्टर है, अभी खेलेंगे, पिच पे डटे रहेंगे, अब मेहनत करेंगे तो धीरे धीरे इनकी स्ट्रेंथ भी इंक्रीज़ होगी। हालांकि ठीक ठाक प्लेयर, अच्छे प्लेयर है और इनका एन एन एवरेज थर्टी नाइन का ठीक ठाक एवरेज है। हम मैं बहुत अच्छा भी नहीं बोलूँगा और मैं बेकार भी नहीं बोलूँगा, मीडियम एवरेज आपके लिए रहने वाले हैं, तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी अब उसके बाद मुझे कोई खास प्लेयर नहीं लग रहा है, तो इसके बाद हम चलेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में, जहाँ पे हमारे पास अक्षर पटेल है। अक्षर पटेल आपको ही पता है कितना शानदार प्लेयर है और उनका जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों एवरेज फैंटेसी पॉइंट है सेवेंटी एट का एवरेज फैंटेसी पॉइंट है और ये बॉलिंग बैटिंग दोनों से पॉइंट आपको दे सकते हैं और बहुत ही नेक्स्ट लेवल आपके लिए प्लेयर साबित होकर दिखा सकते हैं। और आपको मैं बता दूं, अक्षर पटेल आपको अपने टीम में ज़रूर रखना है, क्योंकि ये लास्ट पाँच मैचेस के अंदर थर्टी थ्री रन का बैटिंग एवरेज मेंटेन करके आपको दिया है और यहाँ पे चार विकेट्स भी निकाले हैं। तो यहाँ पे बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपके लिए विकेट निकाल के लेकर आएंगे, तो ये आपके टीम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो आप अपने टीम में इनको ज़रूर रखिएगा। ऑलराउंडर है, भले इनका रिकॉर्ड अच्छा ना हो, बट अभी आप रिसेंटली में देख सकते हो ये बॉलिंग भी कर रहे हैं, बैटिंग भी कर रहे हैं और लास्ट के कुछ टी ट्वेंटी और इंटरनेशनल मैचेस के अंदर भी इन्होंने काफ़ी तगड़ा खेला था, इंडिया को अच्छी जीत भी दिलाई थी और फिनिशिंग में आके काफ़ी अच्छा स्कोर करने में भी मदद करी थी। तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अगर ये हिट करने लगे तो बाउंड्री बाउंड्रीज में ही डील करते हैं, स्ट्रेंथ है इनके पास, ताकत है इनके पास, तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं, तो इनको अपने टीम में आप ज़रूर रखिएगा। अब जेसन होल्डर की बात करते हैं। जेसन होल्डर अभी वो फॉर्म में नहीं चल रहे हैं जिस फॉर्म में वो पहले चला करते थे आईपीएल के अंदर। एक इनको खौफ था कि हाँ ये स्लोअर पेसर बॉलर है, ये डील करता है विकेट्स के अंदर, बट अभी भी इनका रिसेंट फॉर्म हम ख़राब नहीं बोल सकते, अच्छा रिसेंट फॉर्म है। यहाँ पे चालीस रन का इनका चालीस फैंटेसी एवरेज पॉइंट ये मेंटेन कर रहे हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट के तीन इनिंग्स में दिल्ली के अगेंस्ट इन्होंने एक भी विकेट नहीं निकाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिकॉर्ड आपके सामने है, डिसाइड आपको करना है कि अपने टीम में रखना है कि नहीं रखना है, डिटेल्स और रिकॉर्ड डाटा आपके सामने है, ठीक है। और लास्ट के पाँच मैचेस के अंदर इन्होंने सिर्फ पाँच ही विकेट निकाले हैं। एन एन एवरेज में बता रहा हूँ, जैसे किसी मैच में अगर इन्होंने दो विकेट निकाली, एक मैच में ए, एक भी विकेट नहीं मिला, तो इसी तरीके से पाँच मैच का पूरा जितने विकेट्स निकाले होंगे फाइव से डिवाइड करने के बाद एन एन एवरेज इनको फाइव विकेट मिले हैं, मतलब कि एक मैच में एक विकेट मुश्किल से निकाल लेते हैं, ठीक है। तो आ, मैं उतना भी ज़्यादा प्रीफर नहीं करूँगा, नॉर्मल बॉलर बन गए हैं, क्योंकि पहले ऐसा था कि इनको हम एज आ बहुत ही सीरियस लेते थे, बट अब एक नॉर्मल से बॉलर है जिनको आप इजीली चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, ठीक है। ऑलराउंडर में सिर्फ इनका नाम ऑलराउंडर है, बाकी इनका काम बॉलर का ही है, ठीक है। और यहाँ पे आर अश्विन की अगर हम बात करें तो अश्विन भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, तीन में तीन निकाले हैं और आठ इनिंग में दिल्ली के अगेंस्ट इनको सिर्फ और सिर्फ दो विकेट मिला है, तो आप, आप दिल्ली के अगेंस्ट इनको अपने टीम से ड्रॉप कर सकते हैं, रिकॉर्ड आपके सामने है, ठीक है।
आठ इनिंग में यहाँ पे आप देख सकते हो अगेंस्ट दिल्ली आठ इनिंग में सिर्फ सिर्फ दो विकेट निकाले हैं। तो यहाँ पे दिल्ली के अगेंस्ट दिल्ली का पल्ला भारी रहता है इनके अगेंस्ट, तो आप इनको अपनी टीम से ड्रॉप भी कर सकते हो, ठीक है। रिकॉर्ड्स आपके सामने मैंने शेयर कर दिया है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे बॉलिंग सेक्शन में। बॉलिंग सेक्शन में कौन से प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो यहाँ पे युजवेंद्र चहल का भी जो रिसेंटली परफॉर्मेंस चल रहा है बहुत ही तगड़ा चल रहा है और फैंटेसी एवरेज पॉइंट ये साठ दे रहे हैं पर गेम में। अगर हम इनकी हाँ, रिकॉर्ड्स के बारे में बात करूँ तो लास्ट के पाँच इनिंग में नौ विकेट निकालें जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आपको टीम में जरूर रखना है दोनों चहल को। एंड इन्हें इन्हें इंटरनेशनल मैचेस में मौका नहीं मिल रहा है, बट I IPL में इनको मौका जब जब मिलता है तो काफ़ी तगड़ा और अच्छा परफॉर्मेंस करके देते हैं। चाहे भले ही वो आईपीएल खेले या फिर इंटरनेशनल खेले, ये इनको जब मौका मिलता है अच्छा करके देते हैं, क्योंकि ये रन देने में डरते नहीं हैं। ये छः छक्के खाएंगे, छः चार ओवरों में ये लगातार दो दो छक्के खाएंगे, तीन तीन छक्के खाएंगे, बट ये आपको विकेट निकाल के देंगे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं आपके लिए। परफॉर्मेंस भी अभी तगड़ा चल रहा है, साठ का एवरेज फैंटेसी पॉइंट है, मतलब कि दो विकेट पर गेम ये निकाल रहे हैं, तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप, आपको अपनी टीम में इनको जरूर रखना है। ट्रेंट बोल्ट की बात करते हैं। ट्रेंट बोल्ट का अभी जो एवरेज फैंटेसी पॉइंट है वो फोर्टी सिक्स का एवरेज फैंटेसी पॉइंट है, तो अच्छा एवरेज फैंटेसी पॉइंट है। लास्ट के पाँच मैचेस में इन्होंने छः विकेट निकाले हैं और अगेंस्ट दिल्ली दो इनिंग्स में एक विकेट निकाला है। तो यहाँ इस बात पे आप ध्यान रखना, दो इनिंग्स में सिर्फ एक विकेट निकाला है, ठीक है। तो ये रिकॉर्ड्स के बी पे आप ये भी निकाल सकते हो कि कौन सा टीम आज स्ट्रांग रहने वाली, कौन सी टीम वीक रहने वाली, क्योंकि प्लेयर्स का परफॉर्मेंस टीम्स का अगर अच्छा नहीं होगा तो टीम भी आ, उसमें आप कंपेरिजन कर सकते हो कि कौन सा टीम स्ट्रांग रहने वाला है आज के मैच के अंदर, ठीक है। तो उस बी पे भी आप अपनी टीम क्रिएट कर सकते हो, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यहाँ पे अंडर नॉर्किया की बात कर, करते हैं। अंडर नॉर्किया का भी जो रिसेंट परफॉर्मेंस है काफ़ी तगड़ा चल रहा है, बासठ का ये एवरेज फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं। और अगर लास्ट के पाँच मैचेस की बात करें तो लास्ट के पाँच मैचेस में नौ विकेट निकाले हैं और राजस्थान के अगेंस्ट चार मैचेस में ये सात विकेट निकाले हैं। इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, बहुत अच्छे चॉइस हैं, विकेट्स आपको निकाल के ज़रूर देंगे, ठीक है। तो ये आज के हमारे कुछ थे। और यहाँ पे एक प्लेयर हमारे बच गए हैं जो कि है यहाँ पे सकारिया। सकारिया की अगर हम बात करें तो लास्ट के पाँच मैचेस के अंदर दस विकेट की बंदा निकाला है और राजस्थान के अगेन एक इनिंग में इन्होंने दो विकेट निकाला, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और इनको भी आप एज ए जी एल में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, क्योंकि रिकॉर्ड्स यहाँ पे आप देख सकते हो, क्योंकि स्मॉल लीग में नाइन्टी परसेंट लोग इनको इसको चेतन सकारिया को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करेंगे, बट इनका रिकॉर्ड आप देख लो जीएल में इनको आप जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन करिएगा। अगर आप जीएल खेलते हो तो जीएल में अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया तो ज़रूर इनको आप ट्राई करिएगा, बट स्मॉल लीग के अंदर आप इनको अपने टीम में ज़रूर रखिएगा। अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि यहाँ पे आप रिकॉर्ड पे कर रहे हो, कोई तुक्के पे नहीं आप टीम बना रहे हो, रिकॉर्ड देख रहे हो यहाँ पे भाई साहब पाँच मैचेस में दस विकेट निकाले, कोई मजाक नहीं हो रहा है। तो ये अपने टीम में आप ज़रूर रखिएगा, आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। अब मैं अपनी टीम की बात करता हूँ कि मेरे टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से प्लेयर रहने वाले हैं और कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के कैटेगरीज में। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ।
कौन कौन से प्लेयर मेरे टीम में रहेंगे। तो यहाँ पे जो लाइनअप हो जाएगा उसके बाद फाइनल टीम मैं अपना टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा। हालांकि आप अपने टीम से खुद खुद की टीम से बनाना सीखे, खुद टीम क्रिएट करना सीखे, इसलिए हम वीडियोस अपलोड करते हैं। अगर हमको टीम दे ही देना रहता है टेलीग्राम तो फिर क्या ज़रूरत है यूट्यूब पे वीडियोस बना के इतने मेहनत करने की। बट हम वीडियोस बनाते हैं ताकि आप लोग सीख सकोगे किस तरीके से फैंटेसी में सर्वाइव कर किया जाता है, किस तरीके से नॉलेज के भी पे टीम बनाया जाता है, ठीक है। तो ये रिकॉर्ड्स आपके सामने, आप, आप खुद का माइंड लगाओ कि किसको रखूँ किसको ना रखूँ, ठीक है। बाकी मैं अपनी चॉइस बताऊँ तो संजू सैमसन और बटलर अगर खेलते हैं तो बटलर मेरे टीम में ज़रूर रहेंगे, दोनों प्लेयर रहने वाले हैं, और वार्नर और उसके बाद एस एस जायसवाल। और अगर पिच रिपोर्ट के हिसाब आया तो उसके बाद मैं डिसाइड करूँगा कि जायसवाल का रखना है कि नहीं रखना है। यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में मेरे पास अक्षर पटेल रहने वाले हैं और उसके बाद मैं इनको या उसके बाद मैं यहाँ पे आर अश्विन को लूँगा और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे बॉलर्स में युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट, अंदर नॉर्किया और सकरिया को भी अपने टीम में रखूँगा, ठीक है। और उसके बाद अगर जो प्लेयर्स मेरे अभी बच जाएंगे तो उसके बी एफ पे मैं पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कि पिच क्या बोल रही है उस, उस, उसके अकॉर्डिंग एक्स्ट्रा मैं यहाँ पे बॉलर या फिर ऑलराउंडर रखने वाला हूँ अपने टीम के अंदर, ठीक है। अब कैप्टनसी की मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल दे देता हूँ कि कौन से यहाँ पे आपके लिए कैप्टन्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो यहाँ पे संजू सैमसन, बटलर तो दोनों तगड़े फॉर्म में चल रहे हैं, तो आप इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, या फिर अगर मैं बात करूँ तो वार्नर पे भी रिस्क ले सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप वार्नर को कैप्टन वाइस कैप्टन करो, क्योंकि ये अटैकिंग प्लेयर हैं तो आते हैं और अटैकिंग खेलते हैं, चल गए तो चल गए, नहीं तो क्या है। संजू सैमसन भी उसी कैटेगरी के होते हैं, है, बट ये भी धीमा खेलने जानते हैं, होल्ड करके खेलते हैं, तो उनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन पे रिस्क ले सकते हो, बट मैं वार्नर पे रिकमेंड नहीं करूँगा। अब मैं अपनी चॉइस बताऊँ तो मैं यहाँ पे नॉर्किया या फिर सतर्किया को भी मैं कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकता हूँ। अगर पिच में ये दिखाएगा कि बॉलर को सपोर्ट मिलेगा तो मैं इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकता हूँ, ठीक है। इन और ये इनका परफॉर्मेंस भी अच्छा है तो मैं रिकॉर्ड के भी ऐप पे इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकता हूँ। तो आपको मैंने चार यहाँ पे ऑप्शन दिए हैं। सबसे पहला आप यहाँ पे नॉर्किया या फिर आ, सकरिया को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे संजू सैमसन और बटलर में से किसी आ, एक को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, या फिर कॉम्बिनेशन अगर आप करना चाहते हैं तो एक आप संजू सैमसन को कैप्टन कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे आप अंडर नॉर्किया या फिर सकरिया को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। बट एक बात आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर आप टीम अगर अलग अलग टीम खेल रही है तो अगर आप उधर ओपनर को कैप्टन बना रहे हो तो इधर बॉलर को आप वाइस कैप्टन मत बनाना, क्योंकि अगर वो विकेट लेगा तो आपके ही कैप्टन को आउट कर रहा है तो कोई मतलब नहीं है। तो आप जैसे उस बिहेव को समझो, उस कॉम्बिनेशन को समझो, उस अकॉर्डिंग आप टीम बनाओ, तब जाके आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। मतलब कि अगर आप किसी बॉलर को कैप्टन बना रहे हो तो सामने जो ओपनर है जो उनको ड्रॉप कर दो, ठीक है। अगर बॉलर को आपने कैप्टन कराए और शुरुआती बॉलर अगर शुरुआती ओवर में वो बॉलिंग करने आता है तो सामने का ओपोनेंट्स आप ड्रॉप कर दो, ठीक है। अगर वो बॉलर चला तो आप डेफिनेटली अल्ट्रा जैकपॉट मारने वाला हो। तो ये सारे कॉम्बिनेशन हम अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर करते हैं कि कौन सा कॉन्टेस्ट आपको ज्वाइन करना है, कब कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है और आ, कैसे कम्बिनेशन क्रिएट करना है और किस तरीके से हम टीम बनाते हैं, सब कुछ सारा डाटा सारा नॉलेज अपने यूजर्स के साथ हम शेयर करते हैं। तो अगर आपको हमारे सारे बेनिफिट्स उठाने हैं, हमारे इस आ, हमारे यूजर्स की तरह हमारे टीम से खेलना है, हमारे गाइडेंस को फॉलो करना है, कौन सा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, कब कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, सारी चीज़ें अगर आपको जानना सीखना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लो, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस पर आप क्लिक करो, टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करो, जहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप हम गाइड करेंगे कि किस तरीके से आप फैंटेसी में ग्रो कर सकते हो। डेफिनेटली डेली बेसिस पे जो मैचेस कवर करते हैं वहाँ पे हम अपनी फाइनल टीम देते हैं, कौन सा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, कैसे ज्वाइन करना है, सारी गाइडेंस वहाँ पे आपको मिलती है। तो जल्दी से जाओ, डिस्क्रिप्शन लिंक है, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आओ तो इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना, क्योंकि इसी तरीके से फैंटेसी का ज्ञान डेली बेसिस पर इस चैनल पर हम लाते रहते हैं। Thank you so much.